राहूल गांधी जी की भारत चोडो यात्रा में इसकी सुरुआत हो चुकी है देश भर में फैल हमारे करोडो कारेकरतों को एक बार फिर से संजीवनी मिली है यात्रा ने दिखा दिया है कि कॉंग्रेस की विचारधारा को देश में जवरदस्त समर्तन मिल रहा है और इससे आज हमारे विरोधियों को घबराट पैदा हुई है वरिश्ट कॉंग्रिस नेता मनीशंकर अयर ने संग परिवार पर तीखा हमला भोला जाती धर्म और भाशा के आधार पर समाज को तोड़ने का इलजाम लगाया राहुल गांधी की सुरक्षा को लेकर सरकार से फर्याद का भी जिक्राया शिकायतों का पोलिंदा खुल गया बीजेपी भी जवाबी हमले के साथ हाजिर हो गई धर्म के आधार पर, भाशा के आधार पर, जाती के आधार पर, सद्कृती के आधार पर भारत को टुकडे टुकडे बनाने वाले ये संग परिवार के लोग हैं और उनका जो बुरा काम है उसके खिलाफ ये यात्रा चलाई जा रही है एक जनरेशनल चेंज नदर आरहा है जो बहुत वैनकाम है और एक अकुरतेतल हमारी पार्टी को की साथनां को गए है जो शैद दुनिया की सबसे पुरानी पार्टी जोगों का तूटा हुआ विश्वास दिखता है और लोगों की एक बिगडी हुई आस्ता दिखती है इसका हम सामना कर रहे हैं हम कह रहे हैं कि जो लोग बटवारा चाह रहे हैं भारत की मानसिक्ता का हमारी सोच का उसका हम सामना करने की कोशिश कर रहे हैं पूरी की पूरी अगर हम यात्रा का जिस देखते हैं तो महबत का ठेला और नफरत का मिला अब जो पूरी की यात्रा है वो महबत का ठेला लेकर के और नफरत का मिला लगा रही हो किस तरह से लोगों में गुमराही पैदा करो, कैसे बिखराओ और टकराओ का माहौल पैदा करो, इसकी कोशिश है आज़ादी के अंदोलन के दोरान 137 साल पहले मुंबाई में कॉंग्रेस की नीव रखी गई थी लेहाजा दिल्ली में स्थापना दिवस का जंडा फैरा कर, खरगे मुंबाई पहुच गए बीजेपी के खिलाब आरोपू की फैरिस्ट खोल गए कॉंग्रेस के स्थापना दिवस के मौके पर राहूल गांधी ने खुद को कॉंग्रेसी होने पर गर्व का इजहार किया कॉंग्रेस के संघर्षों और उपलब्धियों की कहानी कहते, एक वीडियो शेयर करते वे राहूल ने ट्वीट किया मुझे गर्व है, मैं ऐसे संघर्षन का हिस्सा हूँ, जिसने हर परिस्तिती में सत्य, अहिंसा और संघर्ष का रास्ता चुना और हर कदम हमेशा लोग हित्त में उठाया आजादी के बाद से सबसे ज्यादा समय तक सत्ता में रही कॉंग्रेस पार्टी की तरब से देश को साथ प्रधान मंत्री मिले है सबसे पहले 1947 से 1964 तक जवाहल लाल नहरू देश के प्रधान मंत्री रही